दोस्तों स्वागत है आप सब लोगों का इस चैनल के एक और नए वीडियो में। अभी यहां पर बात करेंगे सोशल मीडिया की ट्रेंडिंग खबरों के बारे में और भाई बहुत इंटरेस्टिंग खबरें निकाल करके लेकर आया हूं। आज सुबह जब मैं उठा तो मैंने देखा अपने मेल बॉक्स में, ईमेल के बॉक्स में कि modi जी ने मुझे ईमेल भेजा है। मैं मजाक नहीं कर रहा हूं। यहां पर पीएमओ की तरफ से एक न्यूज़ लेटर आया हुआ था मेरे पास, जो कि काफी सारे लोगों के पास आता होगा, लेकिन मैंने इस न्यूज़ लेटर में से भी कंटेंट खोज कर निकाल लिया है दोस्तों, और पनौतियां यहां पर भरी हुई है कूट कूट पर के modi जी की, वो भी निकाल दी मैंने। सबसे पहले आपको दिखाना चाहूंगा कि न्यूज़ लेटर में क्या था। न्यूज़ लेटर में ग्राफिक था जहां पर लिखा था PM Modi launches the first Vande Bharat express train in Rajasthan. मतलब राजस्थान में पहली वंदे भारत ट्रेन लॉन्च कर दी गई है, बुलेट ट्रेन आ गई है, ऊंचाई आ गई है विकास की, फलाना ढिमकाना। लेकिन एक हफ्ते बाद ही क्या न्यूज निकल कर आती है, पनौती तो लगी, लेकिन एक नहीं बल्कि दो लोगों की एक साथ पनौती यहां पर लग गई। कैसे? एक हफ्ते के अंदर ही ये न्यूज निकल कर आती है कि जो वंदे भारत यहां पर modi जी ने लॉन्च करी है, इनॉग्रेट करी है, उसने ट्रैक के ऊपर एक गाय को उड़ा दिया। गाय को उड़ाया तो गाय को उड़ाया, लेकिन वो गाय जो है उड़ती हुई एक आदमी के ऊपर जाके गिरी जो कि सुसु कर रहा था खड़ा हुआ। उसके बाद उस गाय की, उस आदमी की, दोनों की मृत्यु हो गई। वैसे अपने आप में बहुत दुखद है, लेकिन साफ पता चलता है कि भाई जो भी चीज modi जी इनॉग्रेट करते हैं उसकी पूरी तरीके से पनौतियां लग जाती है। पनौती लगने के बीच में ही एक न्यूज और आज निकल कर आ गई जो कि आपकी स्क्रीन पर रखना चाहता हूं। पता ये चला है कि कल यानी कि 25 अप्रैल को modi जी केरला में जाके, कोची में जाके एक वाटर मेट्रो के प्रोजेक्ट को इनॉग्रेट करने वाले हैं। मतलब काफी ज्यादा बुरा लग रहा है मुझे यहां पर वाटर मेट्रो के लिए, क्योंकि जिस भी वंदे भारत को modi जी इनॉग्रेट करते हैं भाई हर दो तीन दिन बाद वहां पर पनौती लग जाती है। ये वाटर मेट्रो का क्या होगा, मुझे सोच सोच के भी काफी ज्यादा टेंशन हो रहा है। खैर ये पहली खबर, अब बढ़ना चाहता हूं दूसरी खबर के ऊपर, ये भी बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है। यहां पर बुलेट ट्रेन और modi जी के जो ये पूरी वंदे भारत एक्सप्रेस है उससे ही रिलेटेड एक न्यूज निकल कर आई है। कार्टून निकल करके आया है जर्मनी से, जिस कार्टून ने एक बहुत बड़ा टॉन्ट मारा है इंडियन गवर्नमेंट के ऊपर। जी हाँ, ये अपनी स्क्रीन पर देखिए, जर्मनी का एक कार्टून है जो कि ये दिखाने का काम कर रहा है चाइना की बुलेट ट्रेन और उसको ओवरटेक करने का काम कर रही है इंडियन रेलवेज की एक ट्रेन। ये कोई बहुत खुशी की बात नहीं है भक्तों, यहाँ पर ताना मारा गया है, ये दिखाया गया है कि इंडिया ने किस तरीके से चाइना को पॉपुलेशन के मामले में ओवरटेक कर लिया है। ऊपर लिखा भी हुआ है इंडियन ऊबर होल्ड चाइना, इसका मतलब ये होता है कि चाइना को ओवरटेक कर लिया है इंडिया ने, और नीचे दिखाई गई है ट्रेन्स। इसको लेकर भक्तों के पिछवाड़े में काफी ज्यादा आग लग रही है। लेकिन ये है भाई वर्ल्ड के अंदर परसेप्शन हमारे बारे में, जो हमारी पॉपुलेशन बढ़ रही है, जिसके बारे में इंडियन मीडिया कभी बात नहीं करता ना, कोई डिबेट शो नहीं होता यहाँ पर, उसके बारे में जर्मनी में और बाहर की कंट्रीज में बैठकर लोग मजाक उड़ाते हैं, ताना बनाते हैं और कार्टून्स बनाने का काम करते हैं, क्योंकि बाहर सब इस बात को जानते हैं कि ये कोई डेफिनेटली अच्छी चीज नहीं है और बाहर इस चीज को क्रिटिसाइज किया जाता है। तो ये दूसरी खबर जो कि आपको दिखाना चाहता था। अब बढ़ना चाहता हूं तीसरी खबर की तरफ, जहां पर सुदान में जो इंडियंस फंसे हुए हैं भाई, उनको इंडियन गवर्नमेंट निकालने का नाम नहीं ले रही। और मैं आपको अब दिखाना भी ये भी चाहूंगा कि आखिरकार क्या हालत है, क्या स्ट्रगल है वहां पर लोगों की। मोदी जी के चंटू बंटू कहते थे कि उन्होंने रशिया यूक्रेन की वॉर को रुकवा दिया मोदी जी ने, और एकदम वहां जो स्टूडेंट्स फंसे हुए थे वो निकल कर क्या एक सेफ पैसेज बनाया मोदी जी ने, मोदी जी शील्ड की तरह खड़े हो गए थे। अब आखिरकार क्यों नहीं बनते मोदी जी शील्ड? मैं आपको दिखाना चाहता हूं, अशोक स्वैन जी का ट्वीट है जहां पर लिखा हुआ है कि besides Saudi Arabia, the US, France, Egypt, Kuwait and Japan are carrying out the evacuation of their nationals from Sudan. Has anyone heard about when India is doing so? और ये मैंने अभी भी थोड़ी देर पहले न्यूज़ चेक करी है, अभी तक इंडिया ने इवैक्यूएशन का कोई भी मिशन लॉन्च नहीं किया। ये कहा जा रहा है कि एयर इंडिया या फिर एक कहा जा रहा है कि नेवी को और जो इंडियन एयरफोर्स है उसको स्टैंड बाय पे रखा गया है, लेकिन अभी तक कोई भी इवैक्यूएशन का प्रोसेस नहीं शुरू किया गया। इनफैक्ट आपको दिखा देना चाहता हूं ये भी चीज कि क्या वहां पर हालत हो चुकी है जो इंडियंस हैं। ये एक अकाउंट है, Twitter यूजर है जिनका नाम है रमेश, इन्होंने बताया कि so we are fleeing from Sudan with just one bag per person with emergency stuff, leaving behind our house full everything that we collected over a lifetime, calling it a home. More than the money value, it is the emotional value that breaks my heart. I hope someday things will normalize. और बताया गया नीचे कि तीन चार दिन, पांच दिन तो लगभग बॉर्डर पहुंचने में वहां पर लग जाएंगे सुदान से, और उसके बाद एक दिन वापस इंडिया आने का, मतलब चार पांच दिन का पूरा ये एक जर्नी होने वाली है वहां से जो लोग वापस आने की सोच रहे हैं। और इसमें उन्होंने ये भी लिखा है कि वेट कितना लंबा होगा इसका किसी को कुछ नहीं पता, इस टाइम पर वेटिंग पीरियड ही चल रहा है। ये है सिचुएशन जो सुदान में लोग फंसे हुए हैं, जिसके बारे में भाई इंडियन मीडिया कतई बात नहीं करने वाला और कहेगा अपने आप को कि हम तो भाई सबसे निष्पक्ष हैं, सबसे तेज हैं, सबसे चुलबुले हैं, सबसे गधे हैं, पता नहीं क्या क्या है, लेकिन भाई सच्चाई के ऊपर डिबेट इनसे नहीं करी जाएगी कभी भी। खैर अगली खबर के ऊपर बढ़ना चाहता हूं, ये भी बहुत इंटरेस्टिंग है। ईद वाले दिन एक फोटो निकल कर आया शान, जो कि सिंगर है, इंडियन सिंगर शान का एक फोटो निकल कर आया, जो कि आपको दिखा रहा हूं आपकी स्क्रीन के ऊपर, जहां वो एक तरीके से नमाज पढ़ने का काम कर रहे हैं। उन्होंने सर पे एक टोपी लगा रखी है, वो टोपी जिसको देखकर भक्तों का चड्डी में आग लग जाती है, पूरी तरीके से भस्म हो जाती है उनकी चड्डी। ये फोटो उन्होंने ईद के दिन डाली। इस फोटो के डालने के बाद उनको इतनी हेट मिली, इतनी हेट मिली कि उनको जस्टिफाई करने के लिए या फिर बाहर निकल के इसका जवाब देने के लिए एक वीडियो बनाना पड़ा। क्या बोला उन्होंने जवाब में, जरा देखिए इसको।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शान और बहुत दिन बाद लाइव यहाँ आया हूँ। आज ऑफ कोर्स ईद है, आज परशुराम जी जयंती भी है, आज अक्षय तृतीया है और इन सारे फेस्टिवल्स को हम एक साथ मना रहे हैं। मैं अभी अभी Instagram पर एक पोस्ट दिया सबको ईद मुबारक करते हुए, जिसमें मैंने एक स्नैपशॉट, एक फ़ोटो लिया था जो कि मैं एक वीडियो किया था आज से करीबन तीन साल पहले, तो करम कर दे गाना काफ़ी अच्छा चला और वो उसमें एक एक ऐसा लुक था जहाँ मैं टोपा पहना हूँ, नमाज़ पढ़ रहा हूँ, क्योंकि it was a song you know based on qawwali गाना था, तो वो लुक था उसमें। तो उसका एक फ्रीज फ्रेम करके मैंने अभी अभी सबको ईद विश किया और फिर फ्लाइट पे आया, फिर यहाँ पहुँचा हुआ। आज मैं मैंगलोर में यहाँ शो है, तो यहाँ आकर जब मैं उसके रिएक्शंस देखा तो काफ़ी टाइम तक तो मैं सोचा कि इग्नोर करते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन बहुत ज़्यादा इस तरह के रिएक्शंस आए कि हिंदू होते हुए मैंने ये सब करने की क्या ज़रूरत थी, ये बात थी। लेकिन इस पे मैं अब मैं लाइव क्यों आ गया हूँ, इसके बारे में बात कर रहा हूँ, इसकी भी कोई ज़रूरत तो नहीं थी अपनी जस्टिफिकेशन देने की, लेकिन ये जस्टिफिकेशन नहीं है। मैं बात को थोड़ा सा आगे लेके जाना चाहता हूँ कि आ, किसी के वस्त्र को, किसी का लुक अगर हम धारण करते हैं, आ, उस उनको इज्जत देते हुए उस उस ओकेजन को या उस उस वक्त को, तो उसमें ऐसी कौन सी बात है कि आपकी अपनी जो धर्म है वो बिगड़ जाएगी। मैं चाहता हूँ कि इस तरह से लोग जो सोचते हैं इस सोच को थोड़ा सा बदले। हम एक प्रगतिशील देश हैं, आगे बढ़ रहे हैं, you know विकास की ओर बढ़ रहे हैं। Indians today are being respected across the globe.
ये हो चुकी है चड्डीधारी चिंटुओं की हालत, मतलब कोई काम धाम नहीं करना, अपना छोटा मोटा रोजगार ढूंढ लो, नहीं किसी भी चीज पे नहीं लगना, इनको दो रुपये पर ट्वीट करना है और उसी में इनको नफरत फैलाने का काम करना है और इस तरीके से देश को बांटने का काम करना है। भाई अक्षय तृतीया थी, उस दिन ईद भी थी, साथ में कहा जा रहा है कि परशुराम जयंती को क्यों नहीं विश किया जा रहा। भाई इनफैक्ट एक ये भी ट्वीट बहुत चल रहा है जहां पर लिखा हुआ है कि हिंदू तो बहुत सारे ईद की मुबारकबाद करते हैं, लेकिन क्या कभी तुमने देखा है कि कोई मुस्लिम परशुराम जयंती या फिर अक्षय तृतीया की मुबारकबाद किसी हिंदू को दे रहा हो? हिंदू आपस में परशुराम जयंती की मुबारकबाद किसी को नहीं देते, तो आखिरकार मुस्लिम लोग हिंदुओं को क्यों देंगे? प्लीज मुझे समझाओ। साथ बढ़ना चाहता हूं अपनी अगली और एक और बहुत इंटरेस्टिंग खबर की तरफ। एक फोटो बहुत ज्यादा सोशल मीडिया पे वायरल हो रही है जहां पर अलग-अलग देशों में पेट एम्बुलेंस किस तरीके की दिखती है, ये बहुत ज्यादा इस टाइम पर वायरल हो रहा है। बहुत इंटरेस्टिंग है, इसको मिस मत करना, आपको दिखा देना चाहता हूं। सबसे पहले आपकी स्क्रीन के ऊपर यूएस में पेट एम्बुलेंस जो होती है आखिरकार किस तरीके की दिखती है, उस पर लिखा होता है स्क्वाड 51, नीचे पेट इमरजेंसी रिस्पॉन्स लिखा होता है। उसके बाद आपको एक और दिखाना चाहता हूं जो कि जर्मनी की पेट एम्बुलेंस है। यहां पर भी पेट की दो तीन शक्ल बनी हुई है, एक रैबिट है, एक डॉग यहां पर बना हुआ है। लेकिन अब आपको दिखाना चाहता हूं बहुत इंटरेस्टिंग चीज, यहां पर न्यूजीलैंड की एक दिखाना चाहता हूं पेट एम्बुलेंस ऊपर और नीचे देखिए जरा इंडिया में किस तरीके की पेट एम्बुलेंस होती है, गुजरात में किस तरीके की पेट एम्बुलेंस होती है, इसको देखिए। मतलब सारे वर्ल्ड में जितने भी पेट एम्बुलेंसेज हैं वहां पर कुत्ते, बिल्ली, भैंसा और अलग-अलग जानवरों की फोटो लगी होती है। लेकिन इंडिया अनोखा ऐसा देश है जहां पर पेट वैन पर भी नरेंद्र modi की फोटो लगी होती है। मतलब नरेंद्र modi को पेट वैन पे लगाकर आखिरकार बीजेपी की सरकार क्या साबित करना चाहती है, क्यों इस तरीके से modi जी के पीछे पड़े ये लोग। खैर इसी के साथ जाते जाते अपनी आखिरी खबर भी आपको दिखा देना चाहता हूं। ये भी इस टाइम पर सोशल मीडिया पे काफी ट्रेंड हो रही है। पहले तो modi जी ने हिस्ट्री के सारे चैप्टर हटाने यहां पर शुरू कर दिए, गांधी जी का असैसिनेशन किस तरीके से हुआ, उसमें नाथूराम गोडसे का क्या हाथ था, आरएसएस का क्या रोल था, वो सब कुछ डिलीट करके रख दिया। मुगल्स को डिलीट करके पूरी तरीके से रख दिया। लेकिन अब क्या पता चल रहा है कि साइंस को भी यहां पर डिलीट किया जा रहा है, सिर्फ हिस्ट्री को नहीं, साइंस को भी ये लोग पूरी तरीके से बदलना चाहते हैं। थोड़ी देर पहले न्यूज निकल कर आई जहां पता चला कि एनसीईआरटी ने हटाई चार्ल्स डार्विन की इवोल्यूशन थ्योरी, मतलब इंसान का एवोल्यूशन कैसे हुआ, अब एनसीईआरटी ने इसको भी अपने बुक्स से हटाने का काम कर दिया। डेफिनेटली यार इनको यहां पर चार्ल्स डार्विन की ये थ्योरी एवोल्यूशन वाली हटानी थी, क्योंकि इनके हिसाब से एवोल्यूशन इनका तो हुआ ही नहीं है, इनका तो रिवर्स एवोल्यूशन हो रहा है। हम लोग यहां पर बंदर से इंसान बने, ये इंसान से वापस बंदर बनते चले जा रहे हैं। यार मुझे भी कहीं ना कहीं लगने लग गया कि देश का प्रधानमंत्री ना थोड़ा पढ़ा लिखा ही होना चाहिए, क्योंकि अगर एक अनपढ़ आदमी हमारे देश का प्रधानमंत्री होता है ना, तभी वो इस तरीके के फरमान जारी करता है जहां पर साइंस भी बुक्स में से हटा दी जाए, हिस्ट्री भी बुक्स में से हटा दी जाए। इन सबको हटा के मोदी जी डालेंगे क्या बुक्स के अंदर? A square plus B square is equal to whole square plus two A B कहां से निकल कर आया? ये एक्स्ट्रा वाला टू ए बी कहां से निकल करके आया? ये डालेंगे क्या मोदी जी? इस वीडियो को यही खत्म करना चाहता हूं, लेकिन आपका रिएक्शन जानना चाहता हूं जाते जाते, आपका क्या रिएक्शन है इन सारी की सारी खबरों के ऊपर मुझे कमेंट सेक्शन में अगर अभी तक नहीं बताया है तो नीचे जरूर अपनी भड़ास को निकालिए। साथ ही अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक के बटन को दबा के, Subscribe के बटन को दबा के और बेल आइकन को जरूर दबाइए, जिससे कि मेरी अगली इसी तरीके की वीडियो आप तक पहुंच पाए बिना किसी देरी के। मुलाकात होगी आप सब लोगों से इस चैनल के अगले वीडियो में।